प्रभु यीशु मसीह में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है। सुबह से लेकर हम क्रूस के बारे में हम सीख रहे हैं और मसीह जीवन में क्रूस की बात को समझना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि दिन प्रतिदिन हम जिस परिस्थितियों का सामना कर रहे हैं उसमें हमें क्रूस की जो सामर्थ्य है वो ही हमें बाहर निकाल पाएगी। बहुत सारी बातें हम सुन रहे हैं, बहुत सारी सच्चाइयाँ भी हमारे सामने आ रही हैं, लेकिन परमेश्वर का जो सच्चाई है, उसकी वचन की जो सच्चाई है, वही हमें हर बातों में हमें विजयी बनाती है। Hallelujah, praise the Lord. चाहे हमारा व्यक्तिगत जीवन हो, पारिवारिक जीवन हो, हमारा विद्यार्थी काल का जीवन हो, बुढ़ापे का जीवन हो, कोई भी स्टेज में हो, लेकिन हमारा यह मल्ल युद्ध चालू ही रहेगा, क्योंकि हम एक ऐसे क्षेत्र में हैं, आत्मिक क्षेत्र में हैं, वहाँ पर हमारा युद्ध निरंतर रहेगा। और इसलिए हमारा उद्धारकर्ता जो है, उसने जो प्रतिज्ञा की है वो हमारे साथ साथ और साथ रहेंगे, और इसलिए हम भी जयवंत जयवंत और जयवंत होते जाएँगे। हालेलुया। यही विश्वास में आगे बढ़ना है, यही विश्वास को लेकर हमें आगे बढ़ना है, क्योंकि हम जानते हैं कि एक ऐसी कहावत है कि बूढ़ा बंदर भी बुढ़ापे में भी वो गुलाट मारना नहीं भूलता। का बात सुनिए ना, बुढ़ा बंदर मंकी बुढ़ापे में भी वो गुलाट मारेगा ही। ऐसी ही मनुष्य की जिंदगी है। हालेलुया। चाहे कितना भी हम कोशिश करें, अपन, अपन हमारी ओर से अपनी ताकत लगा दें, चाहे कितना भी आप मेडिटेशन करें, कितना भी विज्ञान को आगे लेकर आए, लेकिन इसमें भी हमें सफलता नहीं मिलेगी। लेकिन हमें सौभाग्य मिला है कि परमेश्वर का जीवित वचन परमेश्वर ने हमें दिया है, उसी के द्वारा हम विजय हम प्राप्त कर सकते हैं। हालेलुया। और वो भी विश्वास से, क्योंकि परमेश्वर अनु-, अनुग्रह हम पर है। तो बात यह है कि जब हम बचपन से लेकर हम जब प्रभु में हम आते हैं, अलग-अलग स्टेज में हमारा, आ, सामना शत्रु से होता है। ऐसा नहीं कि बच्चे इनका सामना नहीं कर पा, करते या जवान नहीं करते या जो सयाने हैं, पुख्त हैं, वो नहीं करते। सबको अपनी अपनी परीक्षाएँ होती हैं। लेकिन एक बात यही है कि परमेश्वर का जो जीवित वचन है, जो हमारे अंदर अगर हमें बसाया हुआ है, हमारे हृदय के अंदर बसाया हुआ है, वही लड़ने के लिए हमारे लिए काफ़ी है। हालेलुया। और इसके साथ साथ पवित्र आत्मा की अगुवाई हमें प्राप्त होनी चाहिए। तो मैं खास तौर पर आज परिवार जीवन के बारे उस बात को ज़्यादा नहीं बढ़ाऊंगा, लेकिन जो बात सच है, जो सच्चाई की बात है, पहले से परमेश्वर के वचन के अंदर जो बता दी गई है, उस बात को अगर हम चितौनियाँ करके अगर हम लेंगे तो हम कभी भी हमारे जीवन में हम हरावट का सामना नहीं कर पाएँगे। हालेलुया, प्रेज the Lord. परमेश्वर चाहता है प्रभु परिवार को एक आशीषित परिवार के रूप में स्थापित करता है। परिवार स्थापित करना परमेश्वर की ओर से होता है, उनके लिए माध्यम होता है अपने रिश्तेदार, अपने फ्रेंड सर्कल्स या कोई भी। लेकिन अंत में हम देखते हैं कि परमेश्वर जो है वो परिवार को बनाता है। पति पत्नी का जो रिश्ता है वो परमेश्वर की ओर से स्थापित होता है। बाइबल में लिखा गया है कि पवित्र पति पत्नी का जो रिश्ता है वो पवित्र रिश्ता है। विवाह का जो रिश्ता है वो पवित्र रिश्ता है। परमेश्वर इसकी पवित्रता इसके अंदर बनाए रखना चाहता है। लेकिन शत्रु शैतान जो है, जिसे हम चोर कहते हैं, जिसे हम हत्या करने वाले कहते हैं, जिसे हम लूटने वाले कहते हैं, मनुष्य के जीवन के अंदर जब वो कार्य करता है तो परमेश्वर की जो योजना होती है उसके अंदर वो कुछ भी समस्याएँ पैदा कर कर उसको वो तोड़ना चाहता है, उसको वो लूटना चाहता है, उसको वो नष्ट करना चाहता है। लेकिन हमारा प्रभु उद्धारकर्ता हमारे अंदर जब रहेगा, उसका पवित्र आत्मा हमारे अंदर रहेगा, उसका उसका वचन हमारे अंदर रहेगा, हम कभी भी निष्फल नहीं होंगे, हम जयवन से हम आगे बढ़ते जाएँगे। Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. कुछ बातें हम बाइबल के वचन की ओर हम ध्यान करेंगे, हम पढ़ेंगे नीति वचन का पुस्तक, उसका पांचवा अध्याय हम निकालेंगे।
नीति वचन पांचवा अध्याय एक से लेकर हम आगे पढ़ेंगे। यहाँ पर हम देखते हैं कि परमेश्वर का वचन हर एक को यह बताता है कि हे मेरे पुत्र, मेरी बुद्धि की बातों पर ध्यान दे, मेरी समझ की ओर कान लगा, जिसके तेरा विवेक सुरक्षित बना रहे। परमेश्वर का जो वचन है, परमेश्वर का जो ज्ञान है, वो हमें हमारे सिद्ध मार्ग पर चलने के लिए हमारी अगुवाई करता है, जिसके द्वारा हम हमारे विवेक को हम सुरक्षित बना रखते हैं। पारिवारिक जीवन में बहुत सी बातें घटती हैं कि हम उस सब बातों में कैसे स्थिर रहे, कैसे परमेश्वर की दृष्टि में हम उसके योग्य बना रहे। इस बात का महत्व परमेश्वर अपने वचन के द्वारा हमारे सामने वह प्रकट करता है। जो बातें परमेश्वर का ठीक नहीं है, परमेश्वर जिस बात की घृणा करता है, ऐसी बातों से परे रहने के लिए परमेश्वर का वचन हमें सिखाता है। अगर इस बात हमारे जीवन के अंदर घटती है तो उसका जो परिणाम है, पांचवीं आयत में लिखा है कि उसके पांव मृत्यु की ओर बढ़ते हैं और उसके पग अधलोक तक पहुंच जाते हैं। उसके पांव मृत्यु की ओर बढ़ते हैं। प्रियो, इस संसार में हम देखते हैं कि पाप के द्वारा मृत्यु ने प्रवेश किया। इंसान जो है परमेश्वर की बनाई हुई सृष्टि अद्भुत रीति से बनाया गया, लेकिन परमेश्वर की आज्ञा तोड़ने के द्वारा इंसान के अंदर मृत्यु ने प्रवेश कर लिया। और इसलिए जब इंसान पापमय जीवन में जीता है तो वो एक समय आता है वो मृत्यु की ओर बढ़ते जाता है, बढ़ते जाता है और उसके पग, उसके पद अधलोक तक पहुंच जाते हैं। लेकिन मेरे प्रियो, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं कि परमेश्वर जो है अपने लोगों को सुरक्षा प्रदान करते हैं। उसका जो ज्ञान है, उसकी बुद्धि की बातें हैं, वो हमें ज्ञानवान बनाता है। प्रभु यीशु मसीह इस संसार में आया, वो खुद पाप पर, शत्रु शैतान पर विजय प्राप्त की, मृत्यु पर उसने विजय को हासिल किया और जो लोग मृत्यु के वश में थे, भय के अंदर से उन्हें उन्हें छुड़ा लिया। वही छुटकारा वो विश्वास करने वालों के लिए वो देना चाहता है। फिर भी हम जब छुटकारा प्राप्त करते हैं, हमारे जीवन के अंदर ऐसी बातें प्रवेश करती है जिनके द्वारा हमारे अंदर मृत्यु को लेकर आती हैं। लेकिन पहले से हमें चेतावनी दी जाती है कि हमें उस बातों से अलग रहें। परमेश्वर का वचन पति और पत्नी के लिए एक नए नियम में भी हम पढ़ते हैं इफिसियों के पत्री के अंदर कि पति अपनी पत्नी से प्रेम करें, पत्नी अपना पति का आदर करें, परमेश्वर का प्रेम उसके अंदर बना रहे, परमेश्वर का प्रेम उसके अंदर बना रहे, और तब यह जो विवाह का संबंध है वो स्थिर बना रहेगा। प्रेम जो है हर एक पापों को ढांप लेता है। पति और पत्नी को एक दूसरे के लिए सृजा गया है। पति और पत्नी के रिश्ते को परमेश्वर ने ठहराया है, लेकिन उसके अपोजिट में अगर उसकी, उसके बाहर की हम दृष्टि करते हैं तब क्या आता है हमारे जीवन के अंदर? भय, मृत्यु और तरह तरह की बातें प्रवेश करती हैं। प्रियो, परमेश्वर ऐसा है जो हर एक परिवार को एक ऐसी आशीष से भरपूर करना चाहता है कि वो कभी भी वो, अ, पीछे न हट न पाए, कभी भी वो पीछे हटने न पाए। इसलिए परमेश्वर का वचन हमें बार-बार इस बात से हमें आगाह करता है। इसी अध्याय के पांचवें अध्याय के पंद्रहवीं आयत से जब हम पढ़ते हैं कि तू अपने ही कुंड से पानी और अपने ही कुएँ से सोते का जल पिया कर, क्या तेरे सोतों का पानी सड़क में और तेरे जल को जल की धारा चौकों में बह जाने पाए। मसीह में मेरे प्रियो, हमें अपना अपना कर्तव्य निभाना है, अपना अपना कर्तव्य को हमें निभाना है। परमेश्वर जो जिम्मेदारी हर एक स्टेज में, हर एक परिस्थिति में जो हमें देता है, हमें अपनी अपनी जिम्मेदारी को निभाते हुए प्रभु के भय में हमें आगे बढ़ना है। आज संसार में बहुत से ऐसी समस्याएँ उत्पन्न होती हैं, परिवार टूटते हैं, परिवार के अंदर समस्याएँ उत्पन्न होती हैं, उनका असर पीढ़ी से पीढ़ी तक चला जाता है। माँ-बाप के पाप का असर संतानों तक तक चला जाता है, वो बंधुआई में चले जाते हैं। इसीलिए जो परिवार जो है, हर एक परिवार की इस बात से ध्यान करना है कि हमें परमेश्वर के वचन के अनुसार सावधानी बरतना है और समय समय पर हमें क्या करना है, परमेश्वर के उस बात को हमें अंगीकार कर कर हमारे जीवन के अंदर हमें शुद्ध होना है, पवित्र होना है। प्रभु का वचन हमें पवित्र करता है, पवि-, प्रभु का वचन हमें ज्ञान सिखाता है, उसके सिद्ध मार्ग पर चलने के लिए हमारी अगुवाई करता है, ताकि आने वाले समय में हम क्या करें, दृढ़ता से हम खड़े रह सके, दृढ़ता, दृढ़ता से हम प्रभु की सेवा कर सके।
शत्रु शैतान जो है वो परिवारों के अंदर समस्या उत्पन्न करता है, वो गिराने की कोशिश करता है। लेकिन जब प्रभु की उस ज्ञान को, उसकी बुद्धि की बातों पर हम जब ध्यान लगाते हैं, हम कभी भी हमें शर्मिंदा नहीं होना पड़ेगा, कभी भी हमें पीछे हट करना नहीं पड़ेगा, क्योंकि परमेश्वर चाहता है कि उनके लोग, उनकी प्रजा, उनके चुने हुए लोग वो प्रभु में क्या बने, सिद्ध बने, प्रभु में वो दृढ़ और मजबूत हो, ताकि आने वाले समय में क्या करें, हम प्रभु के राज्य को हम बांध सके, प्रभु के राज्य को बना सके। परमेश्वर चाहता है कि हर बातों में हमें क्या करना है, उसके वचन के अनुसार हमें सावधानी बरतना है। काफ़ी बातें परिवार के बारे में, काफ़ी बातें जवानों के बारे में बाइबल हमें सिखाती है। हर बातों को पढ़ते हुए, हर बातों को हमने हृदय के अंदर लेना है, और तभी हम क्या करेंगे, हम उस सिद्धता की ओर हम आगे बढ़ते जाएँगे। मसीह में मेरे प्रियो, इस समय में, इस जमाने में प्रभु में बना रहना हमारे लिए बहुत ही जरूरी है। और तरह तरह प्रकार की शत्रु की जो हथियार हैं आज लोगों के विरुद्ध में कार्यशील हैं, चाहे दुनिया हो, चाहे हमारी जरूरी चीज़ें मोबाइल हो, चाहे कंप्यूटर हो, चाहे हमारे कार्य क्षेत्र हो, हर जगह में शत्रु शैतान अपनी जाल को बिछाए रहता है। लेकिन प्रभु का वचन कहता है कि जब संकट आता है, जो संकट आता है तो क्या करता है कि जो ज्ञानी जो पुरुष हैं वो क्या है, परिस-, अ, मुसीबत को आते हुए छिप जाता है, वो छिप जाता है। इसीलिए ऐसी बातें हमारे सामने जब आती हैं, उसका सामना जब हमें करना पड़ता है, कभी-कभी ऐसी बातें से हमें छिप कर हमें अलग अलग होना है, ताकि शत्रु की पहुंच हमारे तक ना पहुंचे, शत्रु का अधिकार हम पर प्रबल ना हो, शत्रु की चाल हम पर ना चले। और इसीलिए परमेश्वर का वचन हमें ज्ञान सिखाता है कि शत्रु की युक्ति से हम अनजान नहीं हैं। परमेश्वर का ज्ञान हमें ज्ञानवान बनाता है, परमेश्वर का वचन हमें प्रकाश देता है ताकि हम उसके उजियाले में चले, हम अंधकार में न चले लेकिन उजियाले में चले। प्रभु के लोग ऐसे लोग हैं जो उसके पीछे चलने वाले लोग, क्रूस को लेकर चलने वाले लोग कभी भी पीछे हट नहीं करेंगे। इन दिनों में हम देखते हैं कि सारी कैसी परिस्थितियों का सामना हम कर रहे हैं, चाहे परिवार में हो, समाज में हो, चाहे गांव में हो, चाहे स्कूलों में हो, कॉलेज में हो, हर जगह दुष्ट की काम प्रकट है। हर जगह दुष्ट अपना जाल बिछाता हुआ चला जा रहा है। लेकिन प्रभु के लोग ऐसे हैं जो उसके सामने बाड़ को बनाते हैं, एक ऐसा अवरोध को बनाते, दीवार को बनाते हैं। और इसीलिए प्रभु के जो पुराने हैं, जो अगुए हैं और कलीसिया के जो माँ बाप हैं, वो ऐसी दीवार बनाए, वो ऐसे बाड़ को बनाए ताकि संसार की बातें या जो शत्रु की जो हथियार हैं वो कलीसिया में कभी भी प्रवेश करने न पाए, कभी भी परिवार में प्रवेश करने न पाए। और इसलिए जिम्मेदारी परमेश्वर हर एक माँ बाप, हर एक कलीसिया के जो अगुवे हैं, पुरानियन हैं, उनको प्रभु देता है ताकि हम कलीसिया को क्या करें, प्रभु की इच्छा के अनुसार क्या करें, उसके अगुवाई में हम चला सकें। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो शत्रु की जो हथियार हैं वो कलीसिया पर भी प्रबल हो सकते हैं। कलीसिया को गिराने के लिए, कलीसिया के लोगों को गिराने के लिए वो प्रबल हो सकते हैं। लेकिन हम जो है, जो माता पिता हैं, कलीसिया के अगुवे हैं, प्रभु के ज्ञान प्राप्त करने वाले, प्रभु के वचन को प्राप्त करने वाले ऐसे लोग हैं जो उसके सामने ऐसा दीवार खड़ा कर सकते हैं ताकि दुनिया की बातें कलीसिया में प्रवेश न कर पाए और कलीसिया सिद्ध और पवित्रता में बढ़ती चले जाए। मसीह में मेरे प्रियो, आज का यह दिन हमारे लिए बहुत ही आशीषमय दिन है। क्रूस के बारे में हमने सीखा है, परमेश्वर का अभिषेक को हमने प्राप्त किया है, प्रभु के वचन को हमने लिया है, उसी को लेकर हमें आगे बढ़ना है और आने वाले दिनों में हमें क्या करना है, प्रभु के लिए एक राज्य को बनाना है, कलीसिया के अंदर प्रभु के काम को करना है, परमेश्वर की जो पवित्रता है उनके भागी हमें बनना है, बनाना है। परमेश्वर चाहता है कि हम उसके पवित्रता के अंदर बने रहें और इसीलिए परमेश्वर ने हमें स्वतंत्र किया है, परमेश्वर ने हमें आज़ादी दी है ताकि हम उसके राज्य को बना सके। Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. बहुत सी बातें हैं लेकिन मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा। तो इन वचनों के द्वारा प्रभु आपको आशीषित करें और इस वचनों के द्वारा प्रभु आपको विशेष तौर से आने वाले समय में आ, उसके काम के लिए वो खड़ा करें और कलीसिया के लिए हम आशीष का कारण बने। चाहे हम कोई भी हो, चाहे हम बच्चे हो, जवान हो, चाहे हम प्रौढ़ हो, बूढ़े हो, सबके लिए परमेश्वर का अनुग्रह है कि हम उसके काम के अंदर, काम में हम लगे रहे। हालेलुया। प्रभु आपके इस वचनों को आशीषित करें।